नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 10 और मैं कुसुम प्रसाद आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूं और अभिनंदन करती हूं। तो स्टूडेंट्स, हमारा ये सत्र हिंदी का है कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए और हम बता देते हैं आज कौन सा पाठ हम पढ़ने वाले हैं। आज हम पढ़ेंगे पाठ बालगोबिन भगत रामवृक्ष बेनीपुरी। ये शीर्षक है और इसे समझाने के लिए, इस पर विस्तार से जानकारी देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारी आज की एक्सपर्ट मैम हैं doctor Apala Bhargavi ma'am. Ma'am आपका बहुत बहुत स्वागत।
नमस्कार।
नमस्कार। मैम है टीचर एंड कंसल्टेंट हिंदी की एनटीए से और मैम बताएंगी आपको विस्तार से इस पाठ में क्या कुछ है। और हम बता देते हैं हमारे विभिन्न माध्यम किस तरह से आप अपने प्रतिक्रिया, अपने विचार हम तक साझा कर सकते हैं। आप हमें फ़ोन कर सकते हैं हमारे फ़ोन नंबर पे आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ पर और इसके अलावा आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारे ईमेल आईडी है D T H dot class ten at the rate C I T dot N I C dot I N पर। तो ये थे हमारे विभिन्न माध्यम और इस सत्र को शुरू करने से पहले हम आपसे साझा करना चाहेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जी ट्वेंटी से related. We are proud that India assumed the G twenty presidency and will convene the G twenty Leaders Summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to democracy and multilateralism, India G20 presidency would be a watershed moment in our history as it seeks to play a very important role by finding pragmatic global solution for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. तो आइए आगाज़ करते हैं इस सत्र का और रुख करते हैं मैम की तरफ, अपाला मैम की तरफ रुख करते हैं। मैम, हम ये जानना चाहेंगे, आ, ये जैसा पाठ है बालगोबिन भगत रामवृक्ष बेनीपुरी, तो सबसे पहले तो हम आ, इन आ, इस पाठ के लेखक रामवृक्ष बेनीपुरी जी के बारे में ही जानना चाहेंगे मैम।
रामवृक्ष बेनीपुरी ये बिहार के रहने वाले थे और इनका जन्म जो है वो 23 दिसंबर 1899 को हुआ, यानी आज़ादी से पहले की बात है।
जी।
इन्होंने दसवीं तक की शिक्षा प्राप्त की और प्राप्त करने के बाद जिस तरह का अभाव रहा जीवन में, माता-पिता इनके नहीं रहे और भरण पोषण किया इनके दूसरे परिवार के लोगों ने। किसी तरह बाद में जाकर के दसवीं तक पढ़ाई करने के बाद आगे जाकर के ये महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन से जुड़ गए और जुड़ने के बाद इन्हें फील हुआ, इन्हें ये महसूस हुआ कि मुझे अपनी ज़िंदगी इसी काम में लगा देनी है, यानी समाज सेवा और राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन से ये जुड़ गए सक्रिय रूप से।
जी। हम्म।
तो इस तरह से इनका आ, मतलब शुरुआती जीवन रहा। लंबे समय तक इन्होंने अपने जेल में गुजारा अपना वक्त, और गुजारने के बाद इन्होंने फिर लेखन की ओर जुड़ गए।
हम्म।
चूँकि समाज सेवा और तमाम चीज़ों से जुड़े हुए थे तो लेखन कार्य किया इन्होंने।
हम्म।
लेखन भी कई तरह के का लेखन किया इन्होंने। गद्य से ही जुड़े हुए शैलीकार थे और इन्होंने बाल साहित्य की रचना की, संपादन किया, पत्रकारिता की, तमाम तरह की चीज़ें इन्होंने जीवन में लेखनी की की मदद से की।
हम्म।
समाज चूँकि आंदोलन से जुड़े रहे तो समाज को करीब से देखा, समाज की परेशानियों को, जनता की, लोकमानस जो था वो किस तरीके से परेशान था, ये सारी चीज़ें देखने दुख दर्द से, और चूँकि गांधी जी का का वक्त था, वो वो दौर था, तो एक बहुत ही भावना से भरे हुए सहृदय व्यक्ति ये थे। और इनकी लेखनी में इतना दम था कि जो कुछ भी लिखा गया तो उन उन उनको लेकर के इनके बारे में, जैसे प्रेमचंद को कलम का सिपाही कहा गया, इन्हें कलम का जादूगर कहा गया।
हम्म। जी।
तो ये सारी चीज़ें जो हैं हम मुख्यतः इनके बारे में जान जानना चाहिए हमें, और बच्चों को ये पाठ पढ़ने से पहले ज़रूर जानना चाहिए कि ये जो भी हम पढ़ने जा रहे हैं ये आज की बात नहीं है, ये बहुत आज़ादी से पहले की, आज के समय के बच्चों से तो के लिए तो बहुत पुरानी बात हो गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये है इनका परिचय।
बिल्कुल मैम, जैसा कि आपने बताया कि इनके बारे में, और बहुत ज़रूरी हो जाता है किसी भी पाठ को पढ़ने से पहले उसके लेखक के बारे में।
हम्म। हाँ, उस लेखक के बारे में जानना, उसके संदर्भ को, ऐतिहासिक संदर्भ को, क्योंकि किसी भी चीज़ को जब वो देख रहा होता है, लिख रहा होता है, तो जब हम किसी की के लिखे हुए को पढ़ने जा रहे हैं तो हम उसके समय की ओर लौटें कि वो समय कैसा है रहा होगा और किस नज़रिए से वो बात अपनी लिख रहे हैं।
जी। बिल्कुल। हम्म। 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 जी।
ये जो हम पाठ पढ़ने जा रहे हैं, इस पाठ का नाम है बालगोबिन भगत।
हम्म।
अब बालगोबिन भगत ये नाम ऐसा लग रहा है जैसे आ, मतलब आ, हिंदी के छात्रों के लिए ये बालगोबिन शब्द क्या है, भगत क्या है?
बिल्कुल। मैम ये ऐसा लग रहा है या तो किसी का नाम होगा, तो यही हम जानना चाहेंगे मैम, इसमें क्या कुछ है, क्या कोई खास व्यक्ति का जिक्र है?
हाँ। हाँ, बाल बालगोबिन, एक तो पहले ये जानिए कि ये जो नाम है अपने आप में आ, मतलब बिगड़ा हुआ नाम है।
जी। हम्म।
वास्तव में ये रहा होगा बाल गोविंद, जिसको लोक भाषा में बालगोबिन कहा गया और भक्त को भगत कहा गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस तरीके से ये नाम बनता है बालगोबिन भगत।
हम्म। भगत।
अब रही बात कि ये कौन है ये व्यक्ति।
हम्म।
इस पाठ में रामवृक्ष बेनीपुरी ने जो रचनाएं लिखी, जो लिखा, जो कुछ भी लिखा, वो मैंने कहा कि वो जिस समय की बात ये है, उस समय समाज में बहुत तरह की ऊंच नीच सोचना, लोगों को, आ, को जाति के आधार पर और तमाम तरह के, के तरीके, तमाम आर्थिक आधार पर, सामाजिक आधार पर लोगों के को कई तरीके से बांटा गया था। अब उस समय इनके जो लेखन की, चूंकि एक बहुत ही संवेदनशील व्यक्ति थे, तो और चूंकि लेखक हैं, अलग तरीके से इनकी कल्पना शक्ति इनकी चलती होगी, तो उस समय इन्होंने जो जिन लोगों पर लिखा, तो ये जो पाठ है ये रेखा चित्र है मूलतः। अब रेखा चित्र, इसके बारे में पहले तो हम जान लें कि रेखा चित्र जो है वो अंग्रेजी में इसे हम स्केच कहते हैं।
हम्म। हम्म।
और रेखा चित्र जब भी हम लिखते हैं, अब समझिए कि आप पेंसिल से बना रहे हैं किसी चीज को, और एक आप शब्दों के जरिए, क्योंकि ये जो कुछ भी हम पढ़ने जा रहे हैं वो शब्दों के माध्यम से लिखा गया है, तो जब शब्दों को से हम अपनी बात को इस तरीके से रखें कि हर एक शब्द अपने आप में बोल रहा हो और हर एक शब्द किसी सा, सादे कागज पर आ, उक, उक, उसको उकेर दिया जाए, उसको चित्र की शैली में ले आया जाए, इस तरीके से शब्द चित्र गढ़े जाते हैं, जिसको शब्द इसको रेखा चित्र को शब्द चित्र भी कहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो शब्दों से बनाया गया चित्र, तो ये पाठ रेखा चित्र है।
जी।
और रेखा चित्र के बारे में, जैसे इनके बारे में मैं ये बताऊं कि रेखा चित्र इन्होंने, ये रेखा चित्र के माहिर थे और सर्व इनको माना गया कि सबसे मतलब श्रेष्ठ रेखा चित्र बनाने वाले व्यक्ति थे। इनके बारे में इन्होंने जो लिखा, माटी की मूर्तें जैसे लिखा, इनका रेखा चित्र बहुत ही प्रसिद्ध है, माटी की मूर्त। इसमें ये जो पाठ हम पढ़ने जा रहे हैं बालगोबिन भगत, इसी माटी की मूर्त से लिया गया अंश है। इसमें समाज के ऐसे लोगों को लेकर लेखक ने लिखा जो बहुत ही दबे कुचले थे, जिन पर कभी किसी ने ध्यान नहीं दिया। न किसी जमींदार की बात हो रही है, न किसी लेखक की बात हो रही है, न किसी, मतलब जो मार्जिन पर जो लोग फेंक दिए गए समाज में, वैसे लोगों को लेकर के इन्होंने इस माटी की मूरत में लिखा राम रामवृक्ष बेनीपुरी ने। अब इसमें रजिया भी है, बालगोबिन भगत भी है, फिर और भी इस पाठ में जो लेखक बुधिया है, बलदेव सिंह है, सरजू भैया है, इस तरह से मंगर है, बहुत सारे लोगों को लेकर लिखा उन्होंने सम अपने आसपास के ग्रामीण इलाके के, चूंकि ये गांव के थे तो गांव में जो आसपास के लोग थे ऐसे पात्रों को उठा करके उन्होंने लिखा। उसमें से एक बालगोबिन भगत है। अब रेखा चित्र में जब वो जिस तरीके से पाठ लेखक शुरू करता है उसको जब आप पढ़ेंगे तो ऐसा लगेगा हाँ कि बहुत खूबसूरत तरीके से उसको हम शब्दों पर, शब्दों के उसको शब्दों को सुनते सुनते हम उसकी एक तस्वीर खड़ी कर सकते हैं। आमतौर पर आप देखते होंगे जब किसी की तलाश हम करते हैं तो लोग आसपास कोई दुर्घटना घटती है या कोई घटना होती है तो पुलिस वाले अक्सर बुलाते हैं किसी आ, जो जिन लोगों ने प्रत्यक्षदर्शी जो लोग होते हैं जिन्होंने ये देखा हो उस घटना को, और उसको बुला करके उससे जुड़े हुए लोगों के बारे में सो हुलिया जानते हैं। हुलिया जब वो बताने लगता है तो एक अच्छा आर्टिस्ट तुरंत तुरंत स्केच करता है। ऐसे ही यहाँ पर राम रामवृक्ष बेनीपुरी ने इस तरीके से अपने शब्दों से इस चीज को राम बालगोबिन भगत को खड़ा किया कि हमारे आगे एक सजीव शब्दों से निकलकर वो साक्षात हमारे आगे खड़ा हो जाता है ये पात्र। तो ये है रेखा चित्र और शब्द चित्र की ताकत जो लेखक इस्तेमाल करते हैं। रामवृक्ष बेनीपुरी के अलावा और भी कई लो लेखक लेखकों ने इस विधा को अपनाया, जिनमें प्रमुख हैं श्री राम सर श्री राम शर्मा, राहुल सांकृत्यायन, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, महादेवी वर्मा, विष्णु प्रभाकर और भी आगे लोग लिखते रहे हैं। इनमें महादेवी वर्मा को बच्चों ने कई बार अपने अपनी पुस्तकों में पढ़ा है, कक्षा छठी से लेकर के अब तक अपने कई पाठ पढ़े होंगे। उन, उन इनके बारे में आप जानते हैं कि ये रेखा चित्र लिखती हैं, लेकिन पहली बार राम श्री इनके बारे में रामवृक्ष बेनीपुरी भी हमारे आगे आ रहे हैं और इनको हम पढ़ेंगे बालगोबिन भगत के माध्यम से।
जी।
तो अब हम इस पाठ पर आते हैं। ये पाठ जो है मूलतः इसमें कबीर पंथी विचारधारा को ये पाठ लेकर आता है हमारे सामने।
जी मैम, सबसे पहले तो ये जानना चाहूँगी कि कबीरपंथी विचारधारा क्या होती है?
हाँ, कबीर पंथी विचारधारा बच्चों ने भी पढ़ा है कबीर को दोहों में, दोहों के माध्यम से कबीर को जाना है आप लोगों ने।
जी। हम्म।
तो कबीर पंथी विचारधारा, इससे क्या पता चलता है कि कबीर का पंथ यानी कबीर के जो विचार रहे होंगे उसको मानने वाले लोग समाज में समाज में एक बड़ा हिस्सा उनको, उनके विचारों को मानने वाला पैदा हुआ। ये तो हम हम सभी बच्चे, मतलब बच्चे जानते होंगे कि कबीर के बारे में जो थोड़ी बहुत जानकारी पा, पाठ पढ़ाते समय या चैप्टर पढ़ाते समय टीचर्स ने दी होगी कि कबीर मूलतः जुलाहे थे और काम के प्रति, काम ही उनकी पूजा थी। तो जुलाहा होना समाज में यानी हाशिए पर होना, उस पर किसके, किसका ध्यान, कपड़ा बुनता है, बुनकर है वो, लेकिन उसने, उसके पास ये वक्त नहीं और न ही उसे समाज ये मौका देता है कि वो जाकर मंदिरों में घुस सके। ये याद रखिए, दर समाज में दलित और जो बहुत सारे ऐसे वर्ग हैं जिनको मंदिरों में जाने की इजाज़त नहीं दी गई। अब वो मिल गई आज़ादी के बाद, गांधी ने उसकी लंबी लड़ाई लड़ी। तो पहले जिन लोगों को मंदिरों तक नहीं जाना होता था उनके भीतर भी एक तकलीफ हुआ करती थी कि मैं इस मंदिर में दर्शन भगवान के नहीं करने जा रहा, जा सकता। तो ऐसे लोगों की आवाज बनकर कबीर खड़े होते हैं। और कबीर कहते हैं, कबीर की चर्चा इसलिए क्योंकि इस पाठ में कबीर पंथी विचार को हम आगे रखने जा रहे हैं।
जी।
तो कबीर के बारे में, कबीर चूंकि इन्होंने कहा कि आप जहां हैं वही भगवान है, ये विचार कबीर ने जनता को, लोकमानस को, उन जैसे लोगों को, जुलाहे, मजदूर, जो किसान, जिनके पास वक्त नहीं, वक्त का अभाव और समाज की पाबंदियां, इन तमाम चीजों के कारण अगर वो वक्त धर्म कर्म में नहीं दे पा रहा, धर्म को कर्मकांड नहीं माना कबीर ने, कबीर ने उसे माना कि ये हमारी आस्था की बात है और हमारे संबल का विषय है।
हम्म।
हम अंदर से ताकतवर हो सकें, हम अंदर से अपने को मजबूत समझ सकें, इसकी बात करते हैं कबीर।
जी।
और करते हुए उन्होंने कई ऐसे रास्ते बताए कि आप बहुत ही सहजता से ईश्वर तक पहुंच सकते हैं, अपनी बात कह सकते हैं। और अब आप देखिए उदाहरण के लिए, अब इस पाठ में भी कबीर भी जुलाहे होते हैं, जुलाहे हैं या गृहस्थ हैं वो, उनकी बीबी होती है, बच्चे होते हैं।
हम्म।
तो ऐसे हमारे धर्म में, हिंदू धर्म में चार आश्रम बताए गए हैं। उन चारों आश्रमों में गृहस्थ आश्रम, यानी अगर कोई व्यक्ति गृहस्थी से जुड़ा हुआ है तो गृहस्थ होकर अगर आप मोह माया से परे हों, तो ये बात कबीर ने अपने काम से, यानी कर्म में रत होकर के भी आप विरत हो जाएं, तो ऐसी बात जब करते हैं तो ये कबीर करते हैं।
हम्म। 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 जी।
और यही बात जब हम इस पाठ को पढ़ेंगे तो बालगोबिन के साथ भी होती है।
जी।
बालगोबिन जब पाठ लिखते हैं तो लेखक वो लिखना, लिखने, लिखना शुरू करते हैं तो कहते हैं कि बाल गोविंद साठ साल की उम्र है उनकी, साठ साल की उम्र है और वो बहुत ही परेशान ये रहते हैं, गरीब हैं और गर, अब उस गरीबी में आ, लेकिन इतना भीतर से ताकत है, ताकत मतलब एक तरह से उनके भीतर संबल है, किसी से भीख मांग कर खाना नहीं, जो भी है गृहस्थ होते हैं, लेकिन भजन कीर्तन में कबीर के प्रति, कबीर की विचारधारा से इस कदर वो प्रभावित हैं कि वो समाज सेवा और भक्ति साधना में लगे रहते हैं। तो कैसे लगेंगे? ये बालगोबिन भगत भी वो किसान होता है, गांव में खेती रोपनी और तमाम तरह की, की के काम करता है वो व्यक्ति, और इसमें उसका परिवार होता है, एक बेटा होता है और बहू होती है। बेटा जो है वो थोड़ा बीमार होता है, बहू होती है, लेकिन पूरी तरह से दत्तचित्त होकर के वो सम, जो कमाते हैं बालगोबिन खेती बधा खेती से और बधारी से जो कुछ भी अर्न करते हैं, तो वो पूरा कुछ जो किसान पैदा होता है अनाज, उससे वो खुद अपने लिए नहीं रखते, उसे ले जाकर के कबीर का जो मठ होता है उसमें पहले देते हैं और वहाँ से जो मिलता है प्रसाद के रूप में उससे अपना, मतलब बहुत ही संतोषी प्रकृति के, भजन कीर्तन में डूबे हुए, और बहुत जिस तरीके से ये पाठ खड़ा करता है उनको, उससे ये पता चलता है कि संगीत कबीर पंथ का एक बहुत बड़ा संबल है। आज भी हम सुनते हैं कबीर पंथ के जो लोग हैं, बहुत सारे लोग कबीर पंथी विचारधारा के लोग गायन में हैं, जैसे ये बमनिया हैं, कालूराम कालूराम बमनिया, प्रहलाद सिंह टिप्पण, ये लोग आज भी गाते हैं। तो ऐसे ही खेती बधारी करते हुए किसी न जाड़ा गर्मी बरसात किसी की चिंता नहीं होती है बालगोबिन भगत को, वो अपने कर्म में रत रहते हैं और कर्म में रत रहते हुए भी ईश्वर की आराधना, निराकार ब्रह्म की आराधना वो कर रहे होते हैं। और उसका माध्यम क्या होता है? गायन। गायन यानी गीत गाते हुए, जो लोकगीत है, लोकमानस में जो गीत चलता है वो गाते हुए, और उससे पूरा गांव प्रभावित झूमता है उन, उनके गानों पर। लेखक खुद उठकर चले आते हैं, कहते हैं कि मैं उठ नहीं उठ सुबह उठता नहीं, लेकिन इस तरीके से जाड़े गर्मी बरसात मौसम की बेपरवाह न किए हुए बाल गोबिंद अपने काम में रत रहते हैं। और तब लेखक को बहुत आश्चर्य होता है कि संगीत को एक साधक की तरह उनके उनके बाल गोबिंद के का जो पुत्र है वह उसकी मृत्यु हो जाती है और मृत्यु होने के बाद बीमार होता है। पत्नी कहती है रूढ़ियों को तोड़ता भी है ये बाल गोबिंद जो इनका पात्र है, वो उसने कहा कि नहीं, मैं अब चूंकि उसके उसके मतलब इनके बेटे के कोई का कोई औलाद नहीं होता, तो अपनी बहू को ही कहता है कि तुम इसे आग देना, यानी बट, बेटे का जो ये है अंतिम संस्कार वो बहू से करवाते। अब आप सोचिए कि उस समय की बात और इस तरह का एक मतलब स्टेप लेना, ऐसे कदम उठाना समाज के ठीक विपरीत तमाम प्रथाओं को तोड़ते हुए, तो सोचिए इसके लिए पढ़ा हो लिखा होना जरूरी नहीं है, इसमें अंदर से मुक्त होना होता है।
हम्म। एक ऐसा कदम उठाना। जी। हम्म। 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 बिल्कुल।
तो ये बालगोबिन भक्त जो हो भगत है वो ऐसा व्यक्ति है, बहू से अंतिम संस्कार करवाता है और कहता है कि बहू कहती है कि मैं तुम्हें छोड़कर बाबूजी कहाँ जाऊंगी, मैं चाहती हूँ अंतिम समय में आप, आपको दे पानी देने वाला कोई हो और मैं आपकी सेवा करना चाहती हूँ।
हम्म।
लेकिन वो कहता है नहीं, और उसके भाई से, अपनी बहू के भाई से कहता है कि इसे ले जाओ और इसकी दूसरी शादी कर दो। और पूरे मृत्यु की घटना के बाद वो बहुत डूब कर गीत गाते हैं और ये पूरे गांव के लिए एक आश्चर्य का विषय होता है कि यह व्यक्ति गीत कैसे गा सकता है, इसके घर में इतनी बड़ी दुर्घटना हुई है।
हम्म।
उसके उसके उस बालगोबिन भगत के लिए उनकी पत्नी तो थी नहीं, एक सिर्फ बेटा था और वो भी आज आ, उसकी भी आज मृत्यु हो गई है और ये गीत गा रहा है। तो अपनी बहू को समझाते हुए, रोती हुई बहू को बार बार कहता है, अरे पगली तू रोती क्यों है, खुश हो जा, आज वो मुक्त हुआ और अपने पिया से यानी ईश्वर से जा मिला, प्रभु से मिल गया, उसका उसकी आत्मा ईश्वर से मिल। तो बेसिकली कबीर पंथ विचारधारा जो है वो निर्गुण ब्रह्म की आराधना करता है, यानी निर्गुण ब्रह्म यानी ईश्वर साक्षात नहीं, राम और कृष्ण के रूप में उसका कोई साकार रूप नहीं है, यानी निराकार है वो।
जी। हम्म।
जो भी जहां है, हम अगर पूजा कर रहे हैं, रोटी बना रहे हैं, तो यही मेरा कर्म है, यानी जहां हो जो तुम्हारा धर्म है उस धर्म के प्रति निष्ठा होनी चाहिए। यहाँ भगत का पाठ में भगत का मतलब भक्त नहीं है, भगत का मतलब साधु संत होना नहीं है, जो पाठ की शुरुआत में ही लेखक कहता है कि आ, ये साधु नहीं है, ये गृहस्थ है, यानी एक धर्मनिष्ठ व्यक्ति, आदर्श व्यक्ति, ठीक महात्मा गांधी की तरह।
हम्म। जी।
महात्मा गांधी की ही, महात्मा गांधी तो ऐसे बाद में बने, बालकृष्ण भगत भी ऐसे ही थे कि जहां है, जो कर्म है उसके प्रति सत्यनिष्ठ होकर के बहुत ही धर्म परायणता के साथ अपने कर्म की आराधना करना और अपने को समाज के प्रति, मानवता के प्रति अपने को लगा देना। जब आप पाठ पढ़ेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा।
जी।
इसमें कई तरीके से उन्होंने उनको खड़ा किया है मूलतः संगीत को लेकर के।
बिल्कुल।
तो मैंने बताया आज भी कबीर पंथी लोग गाना गाते हैं। तो इस तरीके से आप इस पाठ को समझें और इस आ, साथ में मैंने ज़्यादा स्पष्टता आए पीपीटी भी आप लोगों को, को दिया है और कबीर पंथ के बारे में और जान सकते हैं, रेखा चित्र के बारे में जान सकते हैं और पाठ पढ़ेंगे तो उससे आपको पता चलेगा कहाँ कहाँ क्या रिफ्लेक्ट होता है।
जी। जी। बिल्कुल। अपाला मैम, आपने जो बताया कि अ, किस तरह से बालगोबिन उनकी उनके बारे में बताया और वो कि वो कबीरपंथी थे और उनके बारे में हमें सारी जो कहानी सम स्पष्ट दिखाई देती है।
हाँ। हम्म हम्म।
और निर्गुण मतलब यानी किसी एक भगवान की मूर्ति अ, को सामने रख के नहीं, म- यानी हाँ, किसी एक स्पेसिफिक भगवान की पूजा, किसी भी मतलब कि अपने कर्म को ही पूजा मानते थे।
हाँ, ऐसा गुण नहीं कि जिसमें अब राम के बारे में कहते हैं कैसे थे वैसे थे, तो निर्गुण ब्रह्म है यानी जी। हाँ, कर निर्गुण, उसका कोई रूप नहीं है, जहां है वही है, आप जहां बैठे हैं वहीं से आप आराधना, यानी मूलतः निर्गुण ब्रह्म जो है वो आत्मा है, आपके अंदर ही ईश्वर है।
जी, बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल। हम्म।
इसमें एक पंक्ति भी है, कविता की पंक्ति होती है, इसमें लेखक ने एक बहुत अच्छी अच्छी बात कही है जो मैं कहते हुए अपनी बात समाप्त करूंगी कि इसमें कहता है, गोदी में पियवा चमक उठे सखिया चिहुक उठे ना।
जी, बिल्कुल। हम्म। जी। जी।
गोदी में पियवा का मतलब है ईश्वर आपके ही अंदर है, आपके अंतरात्मा में ही ईश्वर का वास है, इसको बाहर नहीं ढूंढना, अंतरतम में ढूंढिए।
बिल्कुल, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत मैम। इसी के साथ हम आज इस सत्र को विराम देते हैं और बहुत ही खूबसूरत ये पाठ और बहुत प्रेरणादायक चीज़ें हमें पता लगी।
हाँ जी, जी।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया मैम। और स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, जाते जाते हम साझा करना चाहते हैं NCERT text books related information. Text books, NCERT text books for 2023-24 are available throughout the country and these textbooks may be purchased directly from NCERT sale counters located at New Delhi, Ahmedabad, Guwahati, Kolkata and Bengaluru. These sales counter will be functional on all the weekdays included gazetted holidays, Saturdays, Sundays from 9:30 a.m. to 6 p.m. And you may also place order for the books online from our website N C E R T books dot N dot N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot I N. And these books will be delivered at your doorstep with no delivery charges. And, uh, you may also, uh, uh, place order for the soft copy of the books in PDF version, and you can download for free from the NCERT e-Pathshala website and mobile app. So dear students and learners, please visit the website ncert dot nic dot in to know more about the authorized vendors. तो ये था हमारा आज का सत्र और बहुत ही खूबसूरत संदेश हमें मिला। और आप कहीं मत जाइए, बने रहिए ई विद्या चैनल पर। और हम आपको बता देते हैं हमारा, हमारा जो अगला सत्र होगा वो कक्षा 9 के विद्यार्थियों के लिए सोशल साइंस का रहेगा। तो आप बने रहिए ई विद्या चैनल पर और हमें दीजिए फिलहाल इजाज़त। नमस्कार।